प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट देख रहे हैं। आज प्रैक्टिस सेट नंबर 28 देखेंगे, जिसमें दिया हुआ 75 प्रश्नों को डिटेल सोल्यूशन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि एक विज्ञान की पुस्तक में समान औसत त्रिज्या और समान लंबाई की दो परिनलिकाओं P और Q को दर्शाया गया है। P के अंदर खींची गई क्षेत्र रेखाओं की संख्या Q के अंदर खींची गई क्षेत्र रेखाओं की संख्या की तीन गुनी है। यदि दोनों परिनलिकाओं में प्रवाहित धारा समान है तो परिनलिकाओं में P फेरों में संख्या परिनालिका Q में फेरों की संख्या की कितनी गुनी है। तो प्रश्न में कह रहा है कि परिनालिका जो P के अंदर क्षेत्र रेखाओं की संख्या वो तीन की कितनी है, परिनालिकाओं के Q के अंदर क्षेत्रों के रेखाओं की संख्या है, अर्थात बी पी जो है वो थ्री बी क्यू है। परिनालिकाओं के अंदर क्षेत्र रेखाओं की संख्या B बराबर होता है म्यू नोट एन आई होता है, यानी B जो होता है प्रोपोर्शनल टू कितना होता है, एन होता है, टर्न होता है। तो बी पी बटा बी क्यू बराबर कितना हो जाएगा, एन पी बटा एन क्यू हो जाएगा, यानी थ्री बी क्यू बटा बी क्यू बटा हो जाएगा एन पी बटा एन क्यू, यानी एन पी बराबर हमारे पास आ जाएगा three into N Q. Answer जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी, तीन गुनी हो जाएगा। एफ और टू एफ के बीच रखी वस्तु का उत्तल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब होता है, और इसका सही आंसर हो जाता है कि एफ और टू एफ के बीच रखी वस्तु का उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब वास्तविक एवं उल्टा होता है, वास्तविक एवं उल्टा होता है, और ये वस्तु से बड़ा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा होता है और वास्तविक प्रतिबिंब ही पर्दे पर उतारा जाता है। उत्तल लेंस का उपयोग टेलीस्कोप, माइक्रोस्कोप एवं कैमरा में किया जाता है। मानव नेत्र भी एक उत्तल लेंस है। नेक्स्ट है ए और बी एक कार्य को क्रमशः दस दिन और पंद्रह दिन में पूरा करता है। ए और बी जो है वो कितने दिनों में, दस दिन में, और ये पंद्रह दिनों में कार्य को पूरा करता है। उन्होंने एक साथ कार्य करना प्रारंभ किया, किंतु तीन दिन पश्चात बी ने कार्य छोड़ दिया। तीन दिन जो है इन लोग साथ किया। ए ने शेष कार्य अकेले पूरा किया। पूरा कार्य कितने दिनों में पूरा हुआ, दस और पंद्रह के अगर हम एलसीएम लेते हैं तो ये तीस हो जाएगा, इसका तीन क्षमता हो गया, इसका दो क्षमता हो गया, और ये टोटल क्षमता कितना हुआ, पाँच हुआ। लेकिन तीन दिन इन लोग काम किया तो कितना हो गया, पंद्रह काम तो हो गया। अब तीस में से पंद्रह घटा देंगे तो बचा कितना, पंद्रह शेष बच गया है, जिसे ए ने पूरा किया है। तो कितने दिनों में किया है, तीन से भागा दे दें क्योंकि क्षमता ए का तीन है, तो ये पाँच दिनों में पूरा किया। अब यानी तीन दिन शुरुआत में काम चला और बाद में अकेले पाँच दिन किया, तो पाँच तीन ये ए प्लस बी मिल के किया और ये ए किया, तो पाँच तीन आठ दिन। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा डी। अगला प्रश्न एक संख्या दिया हुआ है, इसे सिर्फ इसका मान निकालना है, तो सीधे क्या हो जाएगा, नौ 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 से अगर गुना करना है निन्यानवे और प्लस इकहत्तर जोड़ देना है और उसमें से फिर निन्यानवे गुणा करना है। सबसे पहले इन करेंगे तो नौ नौ इक्यासी होता और ये इकहत्तर से जोड़ते, अगर मान लें इकहत्तर जोड़ते तो जो यूनिट डिजिट होगा कितना हो जाएगा, दो आ जाता। और नीचे वाला नौ से नौ, निन्यानवे से निन्यानवे तो, तो कट ही जाता, तो यूनिट डिजिट जो आता वो दो आता। इसमें ऑप्शन में देखिए एक ही में यूनिट डिजिट दो दिया हुआ है, वो है ऑप्शन ए में, तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा ए। आप डायरेक्ट यूनिट डिजिट से बहुत जल्दी बना सकते हैं। अगला प्रश्न है कि दिए गए कथन और निष्कर्षों को ध्यानपूर्वक पढ़े और बताएं कि दिए गए निष्कर्षों में कौन से तार्किक रूप से कथन का पालन करते हैं। कथन है, भारत में निर्मित सभी आइसक्रीम ब्रांडों में से अमूल ब्रांड की बिक्री पिछले पाँच वर्षों में सबसे अधिक है। अन्य आइसक्रीम ब्रांडों की बिक्री में प्रत्येक वर्ष उतार चढ़ाव होता है। निष्कर्ष, भारत के निवासियों के बीच अमूल आइसक्रीम का स्वाद लोकप्रिय है। दूसरा, अन्य सभी भारतीय आइसक्रीम ब्रांडों की बिक्री ज्ञात है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा बी, केवल निष्कर्ष एक और दो दोनों पालन करते हैं। अगला है, दी गई जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़िए और दिए गए प्रश्न को उत्तर दीजिए। एक कार्यालय में दो सौ कर्मचारी है, पूरे कार्यालय में कितने हैं, दो सौ कर्मचारी है, जिसमें एक सौ तीस कर्मचारियों के पास डेस्कटॉप है। कितने के पास है, एक सौ तीस कर्मचारियों के पास जो है वो डेस्कटॉप है। उसके बाद कह रहा है कि सौ के पास लैपटॉप है। लैपटॉप कितने के पास है, तो लैपटॉप है सौ के पास। लैपटॉप कितने के पास है, सौ के पास। तथा साठ के पास डेस्कटॉप और लैपटॉप दोनों है। तो इतना जो है वो साठ के पास है और ये सौ लैपटॉप है। तो इस सौ में से साठ घट जाएगा तो कितना हो जाएगा, ये सौ में से साठ करेंगे तो ये चालीस आ जाएगा। एक सौ तीस में से अगर साठ घटेगा तो कितना हो जाएगा, एक सौ तीस माइनस साठ कितना हो जाएगा, ये सत्तर हो जाएगा। इनमें से कितने कर्मचारियों के पास केवल लैपटॉप है, केवल लैपटॉप करा है। तो यहाँ पर से अगर when are x स्पष्ट है तो केवल लैपटॉप अगर कहा जाए तो सिर्फ चालीस कर्मचारियों के पास है। कितने कर्मचारियों के पास, चालीस कर्मचारियों के पास केवल लैपटॉप है। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। अली बिंदु पी से पश्चिम की ओर बारह किलोमीटर गाड़ी चलाता है। पश्चिम की ओर कितना चलाता है, बारह किलोमीटर। फिर वह क्या मैं दाएं मुड़कर छः किलोमीटर चलाकर बिंदु क्यू पर पहुंचता है। यहाँ से दाएं चलाकर वो कितने, छः किलोमीटर, छः किलोमीटर वो क्यू बिंदु पर जाता है। वहाँ से दाएं मुड़कर पाँच किलोमीटर चलाकर वो एस पर पहुंच जाता है। यहाँ से वो कितने पर चलाता है, एस पर पहुंचता है पाँच किलोमीटर चलाकर। फिर वह आखिरी बार दाएं मुड़ता है और दस किलोमीटर गाड़ी चलाकर बिंदु टी तक पहुंचता है। यहाँ से कितने तक पहुंचता है, टी तक पहुंचता है और कितने, दस किलोमीटर गाड़ी चलाकर टी पर पहुंचता है। निम्नलिखित में कौन सा विकल्प उस बिंदु टी से वापस बिंदु पी पर पहुंचेगा? तो आइए देखते हैं कि ये अगर छः है तो यहाँ पर छः टोटल दस है तो कितना हो जाएगा, तो इतना जो ये हो जाएगा वो चार हो जाएगा। कितने, चार किलोमीटर। तो पूरब की ओर सात किलोमीटर। अब ये जब हम पूरा देखते हैं तो कितना टोटल है, ये बारह किलोमीटर चलता है। बारह में से अगर पाँच घटाएंगे तो ये सात बचेगा। ये कितना बचेगा, सात बचेगा। अगर पूरब की ओर सात किलोमीटर चलता है फिर बाएं मुड़कर चार किलोमीटर जाएगा तो वो पी की बिंदु पर पहुंच जाएगा। आंसर जो हमारे पास आएगा वो होगा बी। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सी प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी नर्मदा। नर्मदा प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। नर्मदा नदी मध्य प्रदेश राज्य के अनूपपुर जिले के अमरकंटक पठार से निकलती है। अगला है, किसी परिनालिका यानी सोलेनॉइड के भीतर चुंबकीय क्षेत्र खाली स्थान होता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, सभी जगह जो होता है वो समान होता है। यदि तरंग दैर्ध्य बैंगनी से लाल रंग की तरफ बढ़ाया जाए तो चमक होगा। आंसर हो जाएगा ए, पहले बढ़ेगी फिर घटेगी। यदि तरंग दैर्ध्य बैंगनी से लाल रंग की तरफ बढ़ाया जाए तो चमक पहले बढ़ेगी और फिर घटेगी। नेक्स्ट है, 720 रुपया की कमाई में से पंकज पैंसठ परसेंट खर्च करता है, वह कितना बचाता है? तो वो 35 परसेंट ही बचाता है। तो 720 गुना 35 अब बटा 100 कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा दो सौ बावन रुपया। आंसर जो होगा वो होगा बी। नेक्स्ट है, एक दुकानदार वस्तु खरीदने में 10 परसेंट की बेईमानी तथा उसे बेचते समय 30 परसेंट की बेईमानी करता है, उसका वास्तविक लाभ प्रतिशत क्या हो जाएगा? तो वास्तविक लाभ परसेंट बराबर हो जाएगा, दोनों बार बेईमानी कर रहा है तो 10 प्लस तीस प्लस दस गुना तीस बटा सौ कर दीजिए, तो यही हमारा सही आंसर आ जाएगा, यानी तैंतालीस परसेंट सही आंसर हो जाएगा सी। संध्या की केवल एक पुत्री है, कोई संध्या है, कोई संध्या है उसकी जो है केवल एक पुत्री है। सुखी की बहन रीना संध्या की मौसी है। जो रीना है वो क्या है, वो संध्या की मौसी है। उसके बाद करा सुखी की बहन है, ये जो है ये सुखी की बहन है, इन दोनों बहन है और ये संध्या, तो ये क्या हो जाएगी, माँ हो जाएगी। और संध्या की केवल एक पुत्री है, क्या है, एक पुत्री है। सुखी की माँ जो है ब्रूना की केवल दो परनातिन एनम और जैसिन है। सुखी की माँ, सुखी की माँ कौन हो गई, ये ब्रूना। अब ब्रूना के परनातिन एनम और जैसिन है, यानी सुखी के नहीं, सुखी की जो बेटी हुई संध्या, उसकी होगी एक जैस्मिन। कौन होगी, जैस्मिन, परिनातिन एनम और जैस्मिन है, यानी एक और एनम है। अब एनम तो नातिन हो, जो परनातिन है वो, वो दो भी बेटी से हो सकती है ना, एक सुखी बेटी हुई और एक रीना भी तो बेटी हुई जो संध्या की क्या है, मौसी है। तो इसकी भी कोई बेटी होगी और इसकी भी कोई बेटी होगी, तभी एनम होगा। उसके बाद कह रहा है रीना के दो नाती नातिन है, रीना के भी दो नाती नातिन है, एक एनम हो गया, एक कोई और होगा।
नातिन रोहन और एनम है, यानी एनम है तो ये हो जाएगा क्या, रोहन। संध्या की बेटी कौन है? तो संध्या की बेटी एक एनम एक रोहन तो हो गया किसके, रीना के नातिन। तो जैस्मिन जो है वो संध्या की पुत्री है। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा ए। नेक्स्ट है, निम्नलिखित प्रश्न पर विचार करें और निर्णय लें कि उसके संबंध में निम्नलिखित में कौन से तर्क मजबूत है। क्या स्थानीय अस्पतालों द्वारा टीकाकरण के लिए जागरूकता कार्यक्रम आयोजित किए जाने चाहिए? तर्क, हाँ, इसमें महामारी को रोकने में मदद मिलेगी। दूसरा, नहीं, यह अस्पताल की जिम्मेदारी नहीं है, अधिकारियों का कार्यभार बढ़ जाएगा। सही जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, केवल तर्क एक मजबूत है। उस विकल्प का चयन करें जिसमें दिए गए शब्दों के बीच वही संबंध है जो नीचे दिए गए शब्द युग्म के शब्दों के बीच है। ब्रेड, स्लाइस, उसके बाद क्या होगा? आंसर हो जाएगा ए, आइसक्रीम स्कूप होगा। जब भारत के संविधान का मसौदा तैयार किया जा रहा था, संविधान सभा को उस अशांति को ध्यान में रखना था जिससे भारत गुजर रहा था। उस परिदृश्य में निम्नलिखित में कौन सा मुद्दा प्रासंगिक नहीं था? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, लोगों की सामाजिक आर्थिक स्थिति बहुत अनुकूल थी। कौन सा जो मुद्दा प्रासंगिक नहीं था वह लोगों की सामाजिक आर्थिक स्थिति बहुत अनुकूल थी, ये नहीं था। नेक्स्ट है, दो दशमलव जीरो सेंटीमीटर ऊंचाई वाले किसी वस्तु को एक आठ सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण के सामने छः सेंटीमीटर की दूरी पर उसके मुख्य अक्ष पर रखा गया है, तो उसके प्रतिबिंब की ऊंचाई खाली स्थान होगी और यह खाली स्थान होगा। इसका जो आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, दो सेंटीमीटर से अधिक होगा और वो कैसा होगा, वो सीधा होगा। आंसर हमारे पास आ जाएगा सी। नेक्स्ट है, चार सेंटीमीटर आकार वाले किसी वस्तु को एक आठ सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने चौबीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखा गया है। निर्मित प्रतिबिंब खाली स्थान होगा और उसकी ऊंचाई खाली स्थान होगी। तो वस्तु का जो है एच नोट दिया हुआ है कितना, चार सेंटीमीटर, एफ दिया हुआ है आठ सेंटीमीटर और यू दिया हुआ है माइनस चौबीस सेंटीमीटर। तो प्रतिबिंब जो दूरी है भी बराबर वो निकालना है। दर्पण फार्मूला लगा दीजिए, वन बाई एफ बराबर one by U plus one by V, तो वन बाई एट बराबर वन बाई माइनस कितना सॉरी चौबीस हो जाएगा प्लस वन बाई भी हो जाएगा। यहाँ से भी निकल जाएगा कितना प्लस छः और ये कितना प्लस है तो ये सीधा होगा। आवर्धन एम बराबर होता है माइनस we by you होता है बराबर एच वन बटा एच नोट होगा, माइनस छः बटा माइनस चौबीस बराबर एच वन बटा फोर कर दीजिए, एच वन निकल गया कितना एक सेंटीमीटर, कितना निकल गया एक सेंटीमीटर। तो हमारे पास प्रतिबिंब सीधा और एक सेंटीमीटर बनेगा। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए।
नेक्स्ट है, साठ लीटर के मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात दो अनुपात तीन है। दूध और पानी का अनुपात एक अनुपात दो बनाने के लिए कितनी मात्रा में पानी को मिलाया जाना चाहिए? तो साठ गुना अगर दो बटा पाँच कर देंगे तो कितना हो जाएगा? चौबीस लीटर मिश्रण में दूध की मात्रा। पानी की मात्रा कितना हो जाएगा? तो साठ गुना तीन बटा पाँच कर देंगे, छत्तीस लीटर जो है वो पानी की मात्रा है। माना कि मिलाए गए पानी की मात्रा कितना है? एक्स लीटर है, तो हो जाएगा कितना? चौबीस बटा छत्तीस प्लस एक्स बराबर कितना हो जाएगा? हाफ हो जाएगा, वन बाई टू के अनुपात में होना चाहिए। यहाँ से एक्स का मान जो निकल जाएगा वो कितना हो जाएगा? बारह लीटर हो जाएगा। तो हमारे पास जो आंसर आ जाएगा, मिलाए गए पानी की मात्रा कितना हो जाएगा? डी, बारह लीटर। नेक्स्ट है, यदि एक समद्विबाहु समकोण त्रिभुज का जो कर्ण है वो दस सेंटीमीटर है तो अन्य दो भुजाओं की लंबाई खाली स्थान होगा। तो रूट टू इकाई बराबर दिया हुआ है कितना? दस सेंटीमीटर। तो एक इकाई बराबर कितना हो जाएगा? एक इकाई बराबर हो जाएगा दस बाई रूट टू गुना रूट टू बटा रूट टू करेंगे तो पाँच रूट टू आ जाएगा। यानी अन्य दो भुजाओं की लंबाई होगा पाँच रूट टू और पाँच रूट टू। सही आंसर हो जाएगा, हो जाएगा ए। एक निश्चित कूट भाषा में नोशन को इतना के रूप में लिखा गया है, कूटबद्ध किया गया है, तो उसी भाषा में ब्यूटीफाई को किस रूप में किया गया है? यहाँ पर विपरीत अक्षर का स्थानीय मान लिखा गया है। एन का जो विपरीत होता है वो एम है और एम का स्थानीय मान तेरह होता है। ओ का विपरीत एल होता है, इसका स्थानीय मान बारह होता है। टी का विपरीत अक्षर जी होता है, इसका स्थानीय मान सात होता है। और इसी तरह क्या है, ओ के आई के विपरीत जो है वो आर होगा, अट्ठारह होगा। ओ का विपरीत एल होगा, बारह होगा। एन का विपरीत जो है वो एम होगा, कितना होगा? तेरह होगा। यानी विपरीत अक्षर करके उसके स्थानीय मान को लिखा गया। अगर ब्यूटीफाई को विपरीत अक्षर बाई होगा बी का तो वो होगा पच्चीस, ई का विपरीत भी होगा उसका होगा बाईस, और ए के विपरीत जेड होगा उसका होगा छब्बीस, यू के विपरीत एफ होगा उसका होगा छः, टी के विपरीत जी होगा उसका होगा सात, आई के विपरीत आर होगा उसका होगा अट्ठारह, एफ के विपरीत यू होगा उसका होगा इक्कीस, बाई के विपरीत बी होगा उसका होगा दो। आंसर जो हमारे पास निकल के आ जाएगा वो क्या निकल के आ जाएगा? तो आंसर हो जाएगा वो है ए। ए का अर्थ प्लस, बी का अर्थ माइनस, सी का अर्थ गुना और डी का अर्थ भागा है, तो दिए गए समीकरणों में कौन सा समीकरण संतुलित है? जब इसे संतुलित करिएगा, अगर पहला चेक कीजिएगा तो इस तरह चेक करना, पैंतालीस भागा पाँच गुना सात प्लस चौदह इक्वल टू सतहत्तर। आप सोल्व कीजिएगा तो ये आ जाएगा, समीकरण संतुलित है, आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ए। छह मित्र A B C D E F एक सीधी क्षैतिज पंक्ति में उत्तर की ओर मुंह करके बैठे हैं। बी जो है एफ और सी के बीच में बैठा हुआ है। अगर यहाँ पर एफ है, यहाँ पर सी है, यहाँ पर कौन बैठा हुआ है? बी बैठा हुआ है। ई जो है सी के दाईं ओर, सी के दाईं ओर कितने तीसरे स्थान पे, तो यानी एक दो तीन, यहाँ पर बैठा हुआ कौन है, तो वो बैठा हुआ है ई है, सी के दाईं ओर तीसरे स्थान पे। डी जो है ई के बाईं ओर ठीक बगल में बैठा हुआ है, वहाँ पर कहाँ बैठा हुआ, डी बैठा हुआ है, तो ये कहाँ पर हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा, जो एक खाली है। तो बी के दाईं ओर दूसरे स्थान पे कौन बैठा है, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी आंसर हो जाएगा कि ए बैठा हुआ है। भारत में वन संरक्षण अधिनियम वर्ष खाली स्थान पारित किया गया था। सही जवाब हो जाएगा सी, 1980 में पारित किया गया था। भारतीय वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में बनाया गया था। स्वतंत्र भारत के प्रथम वन नीति उन्नीस सौ बावन में बनाया गया था। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी में लाया गया था। जैव विविधता अधिनियम 2002 में बनाया गया था। अगला है, जब चुंबकीय क्षेत्र के भाग में चुंबकीय बल रेखाएं अधिक सघन होती है तो निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति इंगित करती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा डी, प्रबल चुंबकीय क्षेत्र का। जब चुंबकीय क्षेत्र के भाग में चुंबकीय बल रेखाएं अधिक सघन होती है तो प्रबल चुंबकीय क्षेत्र होता है। किसी बंद क्षेत्र से गुजरने वाली कुल चुंबकीय बल रेखाओं को चुंबकीय फ्लक्स कहते हैं। वायुमंडलीय अपवर्तन के कारण क्षितिज के निकट देखे जाने पर किसी तारे की आभासी स्थिति उसकी वास्तविक स्थिति से थोड़ी होती है और यह आभासी स्थिति खाली स्थान जिसके परिणाम स्वरूप तारे टिमटिमाते हैं। आंसर हो जाएगा सी, ऊंची बदलती रहती है। वास्तविक स्थिति से थोड़ी ऊंची होती है और यह आभासी स्थिति बदलती रहती है जिसके परिणाम स्वरूप जो है वो तारे टिमटिमाते रहते हैं। प्रकाश की किरणों के एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाने पर अभिलंब से दूर भागना या निकट आना अपवर्तन कहलाता है। नेक्स्ट है, कितने एक बटा छः मिलकर इकतालीस पूर्णांक दो बटा तीन के बराबर हो जाएंगे? यानी हमारे पास जो है इकतालीस पूर्णांक दो बटा तीन को लिख सकते हैं कितने, तो एक सौ पच्चीस बटा तीन, यानी अभीष्ट परिणाम बराबर जो होगा एक सौ पच्चीस गुना छः बटा तीन गुना एक कर देंगे, यानी ढाई सौ। टोटल अगर ढाई सौ एक बटा छः करेंगे तो हमें मिला के हो जाएगा इकतालीस पूर्णांक दो बटा तीन। अगला प्रश्न है, यदि sec theta plus tan theta बराबर टू प्लस रूट फाइव हो तो sine theta plus cos theta का मान क्या होगा? तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि इसको इक्वेशन एक मान लेना है और दूसरा इक्वेशन मान लेंगे कितना, sec theta minus tan theta बराबर हो जाएगा कितना, one by root five plus two. ये जो हमारे पास है इक्वेशन उसको दो मानेंगे, लेकिन इसे वन बाई रूट फाइव को सोल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट फाइव माइनस दो बटा रूट फाइव प्लस दो एक तरफ है और रूट फाइव माइनस दो ये ऊपर नीचे गुना किए हैं तो कट गया, वही लिखा गया। जब इसे लिखिएगा तो रूट फाइव माइनस टू आएगा। ये हमारा जो है वो कितना है, ये समीकरण दो आ गया है, ये समीकरण दो आया। अब कह रहा है कि समीकरण एक और दो को जोड़ने पर क्या हो जाएगा कि two sec theta, two sec theta बराबर आ जा रहा है two plus root five plus root five minus two, यानी हमारे पास ये कितना आ गया, तो ये आ गया रूट फाइव और root five, two root five हो गया और दो दो कट गया, यानी सेक थीटा बराबर हमारे पास आ गया, वो कितना आ गया रूट फाइव। तो हम कॉस थीटा बराबर कितना कह सकते हैं, वन बाई रूट फाइव। हमारे पास ये एक आ गया सेक थीटा बराबर रूट फाइव और कॉस थीटा बराबर वन बाई रूट फाइव। अब समीकरण को तो जोड़े थे, अब समीकरण को अगर घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, टू टेन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, टू प्लस रूट फाइव और minus root five plus two, यानी कितना आ जाएगा फोर। टेन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, टेन थीटा बराबर दो हो जाएगा। अब tan theta by sec theta कर देते हैं, टेन थीटा का मान कितना था, तो टेन थीटा का मान था दो और सेक थीटा का मान कितना था, यहाँ पर था सेक थीटा के रूट फाइव, तो ये रूट फाइव हो जाएगा। Tan theta by sec theta बराबर क्या होता है, साइन थीटा होता है, यानी साइन थीटा का मान भी आ गया। प्रश्न में कह रहा है कि sine theta plus cos theta का मान क्या होगा, तो साइन थीटा का मान कितना हो गया, दो रूट फाइव आया, प्लस कॉस थीटा का मान कितना था, वन बाई रूट फाइव। जब इसे सोल्व कीजिएगा थ्री रूट फाइव आ जाएगा, आंसर जो हमारे पास आ जाएगा हो जाएगा ए। अगला प्रश्न है कि एक निश्चित कूट में ध्वनि को इस तरह लिखा जाता है तो उसी कूट में एक्सपोज को कैसे लिखा जाएगा। यहाँ पर देखिए कि डी के से ए गया है माइनस थ्री गया है, एच से ई गया है माइनस थ्री, ओ से एल गया माइनस थ्री, एन से के गया है माइनस थ्री और आई से एफ गया है माइनस थ्री, सब माइनस थ्री माइनस थ्री है। एक्सपोज में भी माइनस थ्री हो जाएगा, तो ई से माइनस थ्री करेंगे तो बी होगा, एक्स से माइनस थ्री करेंगे तो ई होगा। इसी तरह आंसर जो आ जाएगा हो जाएगा बी। उस विकल्प का चयन करें जो दिए गए शब्दों को उस क्रम को दर्शाता है जो क्रम अंग्रेजी के शब्दकोश में मौजूद है। सही आंसर जो होगा वो हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है, उस विकल्प का चयन कीजिए जो पांचवा संख्या से ठीक उसी प्रकार संबंधित है जिस प्रकार चौथी संख्या तीसरी संख्या से संबंधित है, दूसरी संख्या पहली संख्या से संबंधित है। तो आइए देखते हैं चार नौ पाँच बारह तीन, उसके बाद क्या होगा। तो चार गुना तीन करते हैं, चार तिया बारह में से तीन घटाते हैं तो कितना हो जाएगा नौ। उसी तरह अगर हम पाँच गुना तीन करते हैं, माइनस तीन करते हैं तो हो जा रहा है बारह। ठीक उसी तरह क्या है तीन, तो तीन गुना तीन करेंगे और माइनस तीन घटाएंगे तो हो जाएगा छः। आंसर जो आ जाएगा ऑप्शन बी। निम्नलिखित में किस दिन को भारत के संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, छब्बीस नवंबर। छब्बीस नवंबर को भारत के संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसकी शुरुआत दो हज़ार पंद्रह में हुई क्योंकि यह वर्ष संविधान निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के एक सौ पच्चीसवें जन्म दिवस के रूप में मनाया गया। छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को संविधान सभा ने संविधान को अपनाया था। संविधान के निर्माण में संविधान सभा को दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन लगे थे।
क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन डोबरेन त्रिक बनाते हैं। क्लोरीन और और आयोडीन के परमाणु द्रव्यमान का औसत खाली स्थान के सन्निकट है। क्लोरीन के अगर कहा जाए तो कितना होता है? पैंतीस दशमलव पाँच। अब ब्रोमीन के होता है उनासी दशमलव नौ जीरो चार। आयोडीन के परमाणु द्रव्यमान कितना हो जाएगा? तो कितना है? तो आयोडीन के एक सौ छब्बीस दशमलव नौ जीरो चार है। डोबरेन के त्रिक के अनुसार जो होता है वो अगर हम देखते हैं कि chlorine C L plus iodine बटा टू होना चाहिए, यानी पैंतीस दशमलव पाँच प्लस एक सौ छब्बीस दशमलव नौ जीरो चार बटा दो, यानी इक्यासी दशमलव दो जीरो दो। ये लगभग जो होता है वो किसके? बी आर के बराबर है, ब्रोमीन के बराबर है, जो कितना है? सेवेंटी नाइन पॉइंट नाइन। तो आंसर जो हमारे पास हो जाएगा ऑप्शन सी। हाइड्रोजन अन्य तत्वों के साथ संयोग करती है, सही आंसर हो जाएगा डी, इलेक्ट्रॉन त्याग कर ग्रहण करके अथवा साझेदारी करके। हाइड्रोजन प्रथम वर्ग का तत्व है, यह क्षार धातु एवं हैलोजन दोनों की भांति व्यवहार करता है। और हाइड्रोजन के तीन प्रमुख समस्थानिक है, प्रोटियम, ड्यूटेरियम एवं ट्राइटियम। अगला है, यदि x plus one by x बराबर दो हो तो x four plus one by x four का मान क्या होगा? तो आइए x बराबर वन लेने पर समीकरण को संतुष्टि हो जाता है, तो हमारे पास हो जाएगा x बराबर वन के पावर फोर जो होगा वो भी होगा, अब वन बाई वन बराबर वन, यानी कितना हो जाएगा? वन प्लस वन बराबर टू। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा दो। किसी चक्रीय चतुर्भुज ए बी सी डी में एम कोण ए, एम कोण बी, एम कोण सी प्लस एम कोण डी बराबर क्या होगा? तो किसी चक्रीय चतुर्भुज के आमने सामने के कोणों का योग जो होता है वो 180 डिग्री होगा, और ये चारों कोणों को अगर जोड़ते हैं तो वो 180 प्लस 180 360 डिग्री हो जाएगा, आंसर बी हो जाएगा। निम्नलिखित व्यवस्था को ध्यानपूर्वक अध्ययन कीजिए और उसके आधार पर पूछे गए प्रश्नों को उत्तर दीजिए। ऐसी कितनी संख्याएं हैं जिनमें से प्रत्येक के ठीक बाद में एक प्रतीक और ठीक पहले भी एक प्रतीक है? इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, तीन ऐसी संख्या है। एक तो आप देख रहे हैं, एक ये है, और एक अगर हम देखते हैं तो ये है, और तीसरा जो है वो कहाँ पे है, यहाँ देखिए है, वो तीन है कि जिसके प्रत्येक ठीक के बाद एक प्रतीक है और ठीक पहले भी एक प्रतीक है। यह प्रश्न निम्न तीन अक्षर वाले शब्दों पर आधारित है। दाएं से पहले शब्द के दूसरे अक्षर और बाएं से पहले शब्द के दूसरे अक्षर के बीच अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में कितने अक्षर हैं? तो दिए गए जो शब्द ये है, दाएं से पहले शब्द क्या है तो वो है आर ए बाई का दूसरा अक्षर क्या है, ए है। बाएं से पहले शब्द कौन हो जाएगा ये है बी ओ डब्ल्यू, जिसका दूसरा अक्षर ओ है। अंग्रेजी वर्णमाला क्रम में ए से ओ के बीच के अक्षरों की संख्या कितनी होती है? तो वो तेरह होती है ए से ओ के बीच में। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला है तीन नौ पाँच चौदह ग्यारह आठ, अगर तेरह प्लस पाँच करते हैं तो कितना होगा? अट्ठारह। अब भागा दो करते हैं तो नौ आ जाता है। उसी तरह ग्यारह प्लस आठ करेंगे तो कितना हो जाएगा? सॉरी ग्यारह नहीं है, चौदह प्लस आठ करेंगे तो कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा बाईस, उसमें से दो भागा देंगे तो ग्यारह हो जाएगा। इसी तरह अगर हम देखते हैं इसमें से कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो सोलह प्लस बाईस, ए को चेक करते हैं, सोलह प्लस बाईस तो हो जाएगा ये अड़तीस, उसमें से भागा दो देंगे तो आ जाएगा उन्नीस। यही हमारा आंसर आ जा रहा है, ये होगा। यानी इन दोनों के जोड़ के दो से भागा देना है, बीच वाला आना चाहिए। जब कोई संगठन अपने वित्तीय दायित्वों को पूरा करने या अपने लेनदारों को भुगतान करने में असमर्थ होता है तो वह न्यायालय में खाली स्थान के लिए आवेदन दाखिल करता है। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दिवालियापन। जब कोई संगठन अपने वित्तीय दायित्वों को पूरा करने या अपने लेनदारों को भुगतान करने में असमर्थ होता है तो वह न्यायालय में दिवालियापन के लिए आवेदन दाखिल करता है। इस दिवालियापन की स्थिति में वह संगठन व्यक्ति या निवेशकों को ऋण नहीं चुका पाता है। दी गई अभिक्रिया को पूर्ण करें। Two A G B R सूरज के प्रकाश में टू ए जी प्लस क्या होता है? तो टू ए जी प्लस जो होता है वो बी आर टू होता है। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो बी हो जाएगा। सिल्वर ब्रोमाइड प्रकाश संवेदनशील यौगिक है जो प्रकाश के संपर्क में आने पर विघटित हो जाती है। चांदी के लवण प्रकाश के प्रति अत्यधिक संवेदनशील होते हैं। चांदी के लवण का उपयोग फोटोग्राफिक फिल्मों के रंग प्रदान करने के लिए किया जाता है। सिल्वर क्लोराइड के गहरे रंग के बोतल में रखा जाता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सुमेलित कीजिए। तो C double O H, C double O H जो है वो क्या है? कार्बोक्सिलिक अम्ल है। आर सी ओ आर क्या है? ये कीटोन ग्रुप है। और सी डबल ओ आर की बात करें तो ये क्या है? वो है एस्टर। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा डी। और एल्कोहल का क्रियात्मक समूह क्या होता है? ओ एच होता है। एल्डिहाइड के अगर पूछे तो सी एच ओ होता है और साइनाइड के पूछे तो सी एन होता है। यदि ए बटा बी बराबर चार बटा पाँच और बी बटा सी बराबर पंद्रह बटा सोलह है तो अठारह सी स्क्वायर माइनस सात स्क्वायर बटा पंद्रह C square plus B square का मान क्या होगा? यहाँ पर सबसे पहले तो हमें निकालना होगा कि ए अनुपात बी बराबर चार अनुपात पाँच होता है और बी अनुपात सी बराबर जो होता है वो कितना होता है? पंद्रह अनुपात सोलह होता है। बी अनुपात सी होता है जो पंद्रह अनुपात सोलह। जब इसे पूरे को निकालिएगा ए अनुपात बी अनुपात सी तो ये हो जाएगा कितना? बारह अनुपात सोलह, सॉरी बारह अनुपात पंद्रह अनुपात सोलह हो जाएगा। यानी चार तिया बारह तीन पंद्रह कितना हो जाएगा? सोलह हो जाएगा। चलिए इसे जब हम मान रखते हैं पंद्रह सी स्क्वायर माइनस सात ए स्क्वायर वाला में, तो सबसे पहले उसे ए से हम भागा दे देते हैं ऊपर नीचे, तो हो जाएगा अट्ठारह सी बटा ए के स्क्वायर माइनस सात वाला तो वो कट जाएगा, तो हमारे पास हो जाएगा कितना, तो वो हो जाएगा सात, माने ए स्क्वायर से हम भागा दे रहे हैं तो ये सात हो जाएगा, और नीचे जो हो जाएगा वो कितना, पंद्रह सी बटा ए के स्क्वायर प्लस बीस हो जाएगा। अब मान रख दीजिए, तो मान रखने पर जो हमें कैलकुलेशन पे आएगा वो कितना आएगा, ये रख देते अठारह गुना सोलह बटा नौ माइनस सात बटा पैंतालीस गुना सोलह बटा नौ प्लस बीस, सोल्व करेंगे तो ये एक बटा चार आएगा। आंसर जो हमारे पास हो जाएगा वो हो जाएगा क्या, वो डी हो जाएगा। सोच रहे होंगे कि ये जो आया है सोलह बटा नौ कहाँ से आ गया है, तो ए बटा सी बराबर कितना है, तो ये हमारे पास जो है वो कितना है बारह है, और सी कितना है सोलह है। ये चार चौ सोलह है, चार तिया बारह, यानी सी बटा ए जो आ गया है वो चार बटा तीन है, इसी को स्क्वायर किया है, चार सौ सोलह तीन तिया नौ वही आया है, आंसर डी हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी भिन्न अशांत पुनरावृत्ति दशमलव है, कौन सा भिन्न है जो अशांत पुनरावृत्ति दशमलव है। चलिए इसे आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा बी हो जाएगा। इसका एक रूल है कि यदि किसी भिन्न के हर में केवल दो या पाँच या दो गुना पाँच का गुणनफल हो तो वह जो भिन्न है वो शांत होता है। यहाँ पर जो पूछ रहा है वह शांत है, तो इसमें भी देखिए पाँच है, इसमें भी दो है, इसमें भी दो है, लेकिन इसमें हर में नहीं है, तो अशांत पुनरावृत्ति दशमलव कौन है, वो है बी है। नेक्स्ट है कथन एवं निष्कर्ष के प्रश्न। सभी निर्देशक जो है, सभी निर्देशक जो है वो क्या है, अभिनेता है। जितना भी निर्देशक है वो क्या है, अभिनेता है। उसके बाद कह रहा है कि कोई भी जो अभिनेता है वो निर्माता नहीं है, कोई भी अभिनेता है जो निर्माता नहीं है। सभी कोरियोग्राफर जो है वो निर्देशक है, कोरियोग्राफर जो है वो निर्देशक है। बीच वाला कोरियोग्राफर है ये क्या है, निर्देशक है, और ऊपर वाला जो है वो अभिनेता है, और यहाँ पर निर्माता है। अब इसे देखकर निष्कर्ष निकालते हैं, कोई भी कोरियोग्राफर निर्माता नहीं है, बिल्कुल सही। कुछ अभिनेता कोरियोग्राफर है, बिल्कुल सही। कोई भी निर्देशक निर्माता नहीं है, बिल्कुल सही। आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सभी निष्कर्ष अनुसरण करते हैं। निम्नलिखित आकृति में कितने त्रिभुज है, तो अगर यहाँ एक दो तो इसमें तीन, एक दो तो इसमें भी तीन, एक दो इसमें तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, एक दो तीन, यानी हमारे पास जो कितने आ गए, तीन तीन छः छोतिया अठारह। आंसर जो हो जाएगा वो ऑप्शन सी हो जाएगा, कितने, अठारह त्रिभुज हैं इसमें। टेनिस खिताब यूएस ओपन 2023 की महिला एकल विजेता कौन बनी? आंसर हो जाएगा ए कोको ग्राफ। कौन बनी? Coco Gauff. Coco Gauff ने टेनिस खिताब यूएस ओपन 2023 की महिला एकल विजेता बनी। यूएस ओपन 2023 पुरुष एकल विजेता नोवाक जोकोविच ने जीता था। जर्मेनियम किसमें पारदर्शी होता है? जर्मेनियम, और इसका सही आंसर हो जाएगा बी अवरक्त प्रकाश में। जर्मेनियम अवरक्त प्रकाश में पारदर्शी होती है। एस I N J E अर्धचालक है, सिलिकॉन और जर्मेनियम अर्धचालक है। मनुष्य के श्वसन तंत्र में वायु की मात्रा कम होने पर निम्न में से किसकी उपस्थिति श्वसन तंत्र में वायु मार्ग को निपतित नहीं होने देती है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपास्थि वलय। मनुष्य के श्वसन तंत्र में वायु की मात्रा कम होने पर उपास्थि वलय उपस्थिति श्वसन तंत्र में वायु मार्ग को निपतित नहीं होने देती है। आंसर हो जाएगा डी। निम्नलिखित ग्राफ का अध्ययन कीजिए और उसके आधार पर पूछे गए प्रश्नों को उत्तर दीजिए कि दिया गया छह वर्षों के दौरान एक फर्म के कुल क्रय लागत और कुल विक्रय लागत लाखों को दर्शाता है। तो नीचे दिए गए वर्षों में फर्म को किस वर्ष सर्वाधिक प्रतिशत जो है वो हानि हुई है, सर्वाधिक प्रतिशत है। तो सबसे पहले तो हमें निकालना होगा, अगर मान लिया कि 2003 है या 2004 है और यहाँ पर 2002 है। 2003 में प्रतिशत लाभ की अगर बात किया जाए तो कैसे, छियासठ माइनस छप्पन बटा छप्पन गुना सौ कीजिएगा तो वह सत्रह दशमलव आठ पाँच परसेंट हो जाएगा। 2006 में प्रतिशत लाभ की बात किया जाए, यहाँ पर पूछ रहा है किस वर्ष सर्वाधिक जो है वो हानि हुई है, वो पूछ रहा है। अगर 2006 में प्रतिशत लाभ हो जाएगा तिरासी माइनस अठहत्तर बटा अठहत्तर गुना सौ, तो ये होगा छः दशमलव चार वन। क्या हो जाएगा, छः दशमलव चार वन। अगर 2004 की बात करें, 2004 में प्रतिशत लाभ की बात करें तो हो जाएगा छप्पन माइनस पैंतालीस बटा पैंतालीस गुना सौ, यानी चौबीस दशमलव चार चार परसेंट। दो हज़ार पाँच में प्रतिशत लाभ की बात करें तो चौहत्तर माइनस पैंसठ बटा पैंसठ गुना सौ बराबर तेरह दशमलव आठ चार परसेंट। दिए गए वर्षों में फर्म में किस वर्ष सर्वाधिक प्रतिशत हानि हुई? हानि नहीं, हानि लाभ की बात है, सर्वाधिक लाभ यहाँ पर प्रश्न होना चाहिए, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2004 में सर्वाधिक लाभ हुआ, क्योंकि यहाँ पर हर एक साल जो है वो क्या है, लाभ ही हुआ है, इसमें हानि नहीं हुई है, तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगला प्रश्न है कि एक मीनार की ऊंचाई मीटर में है दो सौ रूट थ्री, इसके पाद बिंदु से 200 मीटर की दूरी पर स्थित एक बिंदु से इसके शीर्ष का उन्नयन कोण ज्ञात कीजिए। इस तरह का एक मीनार है और इससे कितनी 200 मीटर पे, और इसकी ऊंचाई है 200 रूट थ्री है, और ये जो यहाँ पर से उन्नयन कोण बन रहा है ये थीटा, यही हमें निकालना है। तो यहाँ पर अगर ए हो जाएगा, ये बी हो जाएगा, सी हो जाएगा, टेन थीटा बराबर हो जाएगा कितना, दो सौ रूट थ्री बटा दो सौ यानी रूट थ्री हो जाएगा। रूट थ्री का मान जो होता है वो कितना होता है, टेन सिक्सटी डिग्री के बराबर। तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा, सिक्सटी डिग्री। यही हमारा आंसर आ जाएगा ऑप्शन ए। अक्षरों के उस संयोजन को चुने जो दी गई श्रृंखला में रिक्त स्थानों पर क्रमिक रूप से रखे जाने पर श्रृंखला को पूरा करेगा। इसका सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन ए। दिए गए विकल्पों में वह वर्ण समूह चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक के स्थान पे आएगा। चलिए यहाँ देखते हैं कि आर से एस गया प्लस वन, एस से टी गया प्लस वन, टी से यू गया प्लस वन और यू से प्लस वन जाएगा तो वो हो जाएगा भी। ओ से एम गया माइनस दो, एम से के गया माइनस दो और के से माइनस दो आई और ए से माइनस दो गया तो वो हो जाएगा क्या, जी। इसी तरह अगर हम निकालेंगे तो हमारा आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, भी, जी और एम आएगा, उसके बाद एन आएगा। हॉकी विश्व कप 2023 प्रतियोगिता का आधिकारिक शुभंकर कौन था? सही आंसर हो जाएगा ए, ओली। ओली हॉकी विश्व कप 2023 प्रतियोगिता का आधिकारिक शुभंकर था। हॉकी विश्व कप 2023 का शुभंकर ओली, ओलिव रिडले कछुआ था और ये इसके विजेता जर्मनी ने बेल्जियम को हराकर खिताब अपने नाम किया था। नेक्स्ट है, चूने को जलाने पर कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होने की प्रक्रिया। सही आंसर हो जाएगा बी, अपघटन प्रक्रिया। चूने को जलाने पर कैल्शियम ऑक्साइड तथा कार्बन डाइऑक्साइड प्राप्त होने की क्रिया को अपघटन प्रक्रिया कहलाता है। जैसे सी ओ सी ओ थ्री इसमें हीट या उसमें हो C A O plus C O two, यह प्रक्रिया उष्मीय अपघटन कहलाता है। चूना पत्थर से सीमेंट उद्योग जिसमें कैल्शियम ऑक्साइड सी ओ प्राप्त की जाती है। सी ए सी ओ थ्री को संगमरमर कहा जाता है और सी ए ओ को क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है क्यूक लाइम, बिना बुझा हुआ चूना। और सी ए ओ एच के होल ट्वाइस को कहा जाता है स्लैक लाइम। क्या कहा जाता है, स्लैक लाइम या भखरा हुआ चूना, बुझा हुआ चूना। पौधों की लंबाई बढ़ाता है और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, शीर्षस्थ विभज्योतक। शीर्षस्थ विभज्योतक यानी एपिकल मेरिस्टेम के द्वारा पौधों की लंबाई बढ़ती है। यह उत्तक तना, जड़ तथा पत्तियों के शीर्षों पर पाए जाते हैं, जिसके फलस्वरूप प्राथमिक वृद्धि होती है। किसी वर्ग की एक भुजा 30% बढ़ा दी गई है, क्षेत्रफल उतना ही रखने के लिए दूसरी भुजा कितनी जो है हमें घटानी होगी। तो अभीष्ट प्रतिशत बराबर जो हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तीस गुना सौ बटा एक सौ तीस यानी तीन सौ बटा तेरह बराबर तेईस पूर्णांक एक बटा तेरह परसेंट। आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए। चौहत्तर व्यक्तियों की औसत आय बावन सौ है और एक प्रबंधक की आय छः हज़ार है, तो पूरे समूह की औसत आय कितनी है? दो दशमलव स्थान तक मान लेना है। तो पूरे समूह के औसत बरा, आय बराबर कितना हो जाएगा, चौहत्तर गुना बावन सौ प्लस एक गुना छः हज़ार बटा हो जाएगा चौहत्तर प्लस एक, यानी तीन लाख चौरासी हज़ार आठ सौ प्लस छः हज़ार बटा पचहत्तर। आंसर हो जाएगा कितना? बावन सौ दस दशमलव छः छः। सही आंसर हो जाएगा सी। दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या का चयन कीजिए, यानी छत्तीस जो है प्लस अगर हम अट्ठाईस करते हैं और दो से भागा देते हैं इन दोनों के जोड़ के तो ये बत्तीस आता है। बावन प्लस चालीस भागा दो बराबर क्या होगा? छियालीस। तो छियासी प्लस बारह कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा अंठानवे बटा दो बराबर कितना हो जाएगा? उनचास। सही आंसर हो जाएगा ए। दिए गए विकल्पों में वह संख्या चुने जो निम्नलिखित श्रृंखला में प्रश्नवाचक के स्थान पर आएगा। तो चालीस सौ छियानवे में से भागा चार करेंगे तो दस सौ चौबीस, उससे चार भागा करेंगे दो सौ छप्पन, और दो सौ छप्पन से चार भागा देंगे चौंसठ, और चौंसठ से चार भागा देंगे तो सोलह, यानी हमारे पास जो आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा। किस देश के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास बिनबैक्स 2023 का संस्करण दिसंबर 2023 में आयोजित किया गया? आंसर हो जाएगा बी, भारत और वियतनाम के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास बिनबैक्स 2023 का संस्करण दिसंबर 2023 में आयोजित किया गया। भारत और नेपाल के बीच सूर्य किरण होता है। भारत और श्रीलंका के बीच मित्र शक्ति होता है। बोंगो सागर तेईस भारत और बांग्लादेश की नौसेना सैन्य अभ्यास है। निम्नलिखित में कौन सा अम्ल क्षार का संकेतक है? सही आंसर हो जाएगा बी, हल्दी। हल्दी अम्ल क्षार के संकेतक है। वैसे सूचक जिसे प्राकृतिक स्रोत से प्राप्त किया जाता है उसे प्राकृतिक सूचक कहते हैं, जिसे लिटमस, लाल पत्ता गोभी, हल्दी, चाइना रोज आदि प्राकृतिक अम्ल क्षारक सूचक है। नेक्स्ट है नलिकाएं वेसल जिसमें जल संवहन की महत्वपूर्ण कोशिकाएं हैं। सही आंसर हो जाएगा बी, आवृत बीजी। नलिकाएं आवृत बीजी में जल संवहन के लिए महत्वपूर्ण कोशिकाएं हैं। आवृत बीजी यानी एंजियोस्पर्म्स उपसमूह के पौधे में बीज फल के अंदर होते हैं। राइजोपस नामक राइजोपस नामक ब्रेड फफूंद जो है इनमें से किस प्रकार का अलैंगिक प्रजनन प्रदर्शित होता है? राइजोपस नामक ब्रेड फफूंद। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, बीजाणु निर्माण। राइजोपस नामक ब्रेड फफूंद में बीजाणु निर्माण प्रकार के अलैंगिक प्रजनन प्रदर्शित होता है। राइजोपस में पोषण सैप्रोबिक और परजीवी होता है, जिनमें से अधिकांश सेप्रोफाइटिक है। अगला हो जाएगा बत्तीस और चालीस का लघुत्तम समवर्त एक्स के वर्ग से नौ कम के बराबर है, एक्स का धनात्मक मान ज्ञात करें। बत्तीस और चालीस का एलसीएम कितना हो जाएगा? एक सौ साठ हो जाएगा। और कह रहा है कि एक्स स्क्वायर माइनस नाइन बराबर एक सौ साठ, एक्स स्क्वायर बराबर एक सौ उनहत्तर, तो एक्स बराबर हो जाएगा तेरह। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी।
निम्नलिखित आकृति श्रृंखला में आने वाली अगली आकृति का चयन कीजिए। सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। निम्नलिखित चार आकृतियों में से तीन में एक निश्चित प्रकार की समानता है और एक असंगत है, उस असंगत आकृति का चयन कीजिए। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी। हाल ही में जनवरी 2024 में एक करोड़ घरों के छत पर सोलर लगाने के लक्ष्य के साथ प्रधानमंत्री ने कौन सा योजना शुरू किया है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सूर्योदय योजना। सूर्योदय योजना शुरू किया गया है 22 जनवरी 2024 को। कब शुरू किया गया है? 22 जनवरी 2024 को शुरू किया गया है। सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए कि हानिकारक क्यों है? सिगरेट पीना स्वास्थ्य के लिए हानिकारक क्यों है? सही आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि यह ऊपरी श्वसन पथ में मौजूद पक्ष्माभ को नुकसान पहुंचाता है। तंबाकू के धुएं में कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, यह रक्त में घुलकर ऑक्सीजन वहन क्षमता को घटा देता है। इनमें कौन सा एंजाइम स्टार्च को सरल शर्करा में विखंडित करता है? और इसका सही आंसर हो जाएगा C, amylase. Amylase enzyme starch को सरल शर्करा में विखंडित करता है। फतह हाइपरसोनिक मिसाइल किसके द्वारा विकसित की गई है? और इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ईरान के द्वारा विकसित किया गया है फतह हाइपरसोनिक मिसाइल। एक ट्रेन दिल्ली से देहरादून तक 120 किलोमीटर पर घंटा के चाल से और देहरादून से दिल्ली तक 130 किलोमीटर पर घंटा के चाल से यात्रा करता है। पूरी यात्रा के दौरान जो है वो औसत क्या होगा? तो औसत चाल बराबर होता है टू एक्स बाई बटा एक्स प्लस बाई, दो गुना एक सौ बीस गुना एक सौ तीस बटा एक सौ बीस प्लस एक सौ तीस, आंसर हो जाएगा एक सौ चौबीस दशमलव आठ किलोमीटर पर घंटा। आंसर हो ऑप्शन ए। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि उस विकल्प का चयन कीजिए जिसमें दी गई आकृति अंतर्निहित है, घूर्णन की अनुमति नहीं है। इसका सही जवाब हो जाएगा वो हो जाएगा सी। निम्न संख्या श्रृंखला के आधार पर पूछे गए प्रश्न का उत्तर दीजिए कि दी गई श्रृंखला में दो की पुनरावृत्ति और तीन की पुनरावृत्ति का योगफल ज्ञात करें। दो की पुनरावृत्ति संख्या छः है, तीन की पुनरावृत्ति संख्या जो कितनी है वो सात है। छः प्लस सात कितना हो जाएगा? तो तेरह हो जाएगा। आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। जनवरी 2024 में इसरो ने एक्सपोसैट उपग्रह का प्रक्षेपण किस प्रक्षेपण यान द्वारा किया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा हो जाएगा B, P S L V C fifty eight से एक्सपोसैट उपग्रह का ये किया गया। यह पहला एक्सरे पोलरीमीट्री टी उपग्रह है। यह था ए एल पी टेक्नीशियन के प्लेटफॉर्म बुक में दिया हुआ प्रैक्टिस सेट। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद। और इसका जो पीडीएफ है, सिर्फ क्वेश्चन का पीडीएफ दिया जा रहा है, Telegram पे दिया हुआ एक से सत्ताईस तक आप जाकर देख सकते हैं, प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। धन्यवाद।